चौदह हज़ार आठ सौ सत्तानवे को फैले रूप में लिखें। संख्या को दोबारा अलग रंगों में लिखते हैं ताकि हम अंकों का ध्यान रख सकें। हमारे पास हैं चौदह हज़ार। इसे थोड़े बड़े अक्षरों में लिखता हूँ। चौदह हज़ार आठ सौ सत्तानवे। हम नीला रंग इस्तेमाल कर चुके हैं, अब पीला इस्तेमाल करते हैं। ये संख्या का फैला हुआ रूप है। आइए अब इनमें से हर एक अंक के स्थान पर विचार करते हैं। आइए देखते हैं कौन सा अंक किस स्थान पर है। यहाँ पर यह सात यहाँ है। यह इकाई का स्थान है। यह नौ दहाई के स्थान पर है। यह नौ दहाइयों को दर्शाता है। यह सात भी सात इकाइयों को दर्शाता है। ये आठ सैकड़ा के स्थान पर है। यह चार हज़ार के स्थान पर है, इसलिए यह चार हज़ार को दर्शाता है। इसके बाद यह एक दस हज़ार के स्थान पर है, यह दस हज़ार का स्थान है और यहाँ एक यानी दस हज़ार हैं। आप देखते हैं कि हर बार बाईं तरफ़ एक स्थान बढ़ने पर आप दस का गुणा करते जाते हैं, इकाई का स्थान, दहाई का स्थान, सैकड़े का स्थान, हज़ार का स्थान और दस हज़ार का स्थान। विचार करें कि असल में उनका मतलब क्या है। यदि यह एक दस हज़ार के स्थान पर है तो इसका मतलब होगा, दरअसल ये दर्शाता है कि, चलिए हम दूसरे सिरे से शुरू करते हैं, देखते हैं कि सात क्या दर्शाता है। यह सात असल में सात इकाइयों को दर्शाता है। सात इकाइयाँ। इसे सोचने का एक और तरीका है, आप कह सकते हैं सात गुणा एक। ये दोनों बराबर हैं, ये दोनों ही सात इकाइयों को दर्शाते हैं। अब नौ के बारे में सोचें। सोचिए नौ क्या दर्शाता है। यह नौ दहाइयों को दर्शाता है। आप कल्पना कर सकते हैं कि आपके पास नौ दहाइयाँ हैं, आपके पास होंगे एक दहाई जमा एक दहाई जमा एक दहाई। इसे नौ बार करें। इस तरह यह नौ दहाइयों को दर्शाता है। नौ दहाइयाँ, या आप कह सकते हैं नौ गुणा दस या नब्बे। आप जैसे भी सोचना चाहें, नौ दहाइयाँ या नौ गुणा दस या नब्बे। इसके बाद हमारे पास आठ है। यह सैकड़ा के स्थान पर है। यह आठ सैकड़ा को दर्शाता है, मतलब आठ सौ। या आप इसे आठ बार एक सौ या आठ गुणा सौ के रूप में देख सकते हैं। यह आठ सैकड़ा या आठ सौ को दर्शाता है।
और यह चार, आप समझ गए होंगे, यह हज़ार के स्थान पर है, यह चार हज़ार को दर्शाता है। चार हज़ार जो चार गुणा एक हज़ार या चार हज़ार के बराबर है। इसके बाद आखिर में हमारे पास यह एक है, जो दस हज़ार के स्थान पर है। इस तरह यह दस हज़ार को दर्शाता है। यह एक दस हज़ार ऐसे ही है जैसे एक गुणा दस हज़ार। तो जब हमें इस तरह फैले हुए रूप में लिखने को कहा जाए तो हम चौदह हज़ार आठ सौ सत्तानवे को इसके घटकों के रूप में लिख सकते हैं। यह सात गुणा एक बराबर है सात। इस तरह चौदह हज़ार आठ सौ सत्तानवे बिल्कुल ऐसे ही है जैसे दस हज़ार जमा चार हज़ार जमा आठ सौ जमा नब्बे जमा सात। आप इस विस्तारित रूप को सोच सकते हैं या इस तरह लिख सकते हैं। यह आप ऐसे भी कह सकते हैं, एक गुणा दस हज़ार जमा चार गुणा एक हज़ार जमा आठ गुणा सौ जमा नौ गुणा दस जमा सात गुणा एक। इस तरह इनमें से कोई भी तरीका विस्तारित रूप से हो सकता है।